देश में हो रही कहीं ज्यादा तो कहीं कम बारिश चिंता का कारण बनती दिखाई दे रही है। मध्य प्रदेश के विदिशा में पिछले दो दिन से लगातार हो रही बारिश के कारण नदी नालों के किनारे स्थित हजारों हेक्टेयर खेतों में पानी भर चुका है। बुधवार को जब वर्षा रुकी और खेतों से पानी निकाला तो बर्बादी का मंजर चारों ओर नजर आया। विदिशा, बासोदा, नटेरन, शमशाबाद और कुरवाई में बेतवा नदी किनारे लगे खेतों में खड़ी फसलें खराब हो चुकी थी। नदी किनारे बसे गाँव में किसानों को भारी नुकसान हुआ है। कई जगह अभी भी फसलें पानी में डूबी हुई हैं। किसान जैसे तैसे पानी निकालने की कोशिशों में लगे हुए हैं। किसानों का कहना है कि इन दिनों सोयाबीन की फसल में फूल आ रहा था, डूब जाने के कारण फूल झड़ जाएगा, जिससे 100 फीसद नुकसान होना तय है। खरीफ में सबसे ज्यादा सोयाबीन और उड़द में नुकसान होने की संभावना बनी हुई है। इस साल जिले में करीब पौने पाँच लाख हेक्टेयर में सोयाबीन, धान, उड़द आदि की सोइंग की गई है, जिसमें करीब सवा लाख हेक्टेयर में उड़द तो ढाई लाख हेक्टेयर में सोयाबीन की सोइंग की गई है। सबसे ज्यादा नुकसान उड़द और सोयाबीन की फसलों को होता दिखाई दे रहा है। किसानों का कहना है कि सोयाबीन की फसल को 50 दिन हो चुके हैं। ऐसे में बारिश का ये मंजर सोयाबीन की फसल को 100 फीसदी नुकसान पहुंचाता दिखाई दे रहा है। Bureau report, market times TV.